नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज हम चर्चा करेंगे एक महत्वपूर्ण बिंदु पर। हालांकि इस पर काफ़ी कम चर्चाएं होती हैं, लेकिन फिर भी हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए और सिविल इंजीनियर्स के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो इससे पहले कि हम चर्चा शुरू करें, आइए ये वीडियो देखते हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, ये एक स्टेडियम की गैलरी है, इसकी सरिया जर्जर हो चुकी है, कंक्रीट जो है वो आप देख पा रहे हैं कि ये गिर रहा है और कई जगह से ये बिल्कुल जर्जर की स्थिति में है। इसके डिमोलिशंस के ऑर्डर हुए हैं और इसके स्थान पर एक नया गैलरी का निर्माण होगा। लेकिन आपने कभी ये सोचा कि ये इस तरह की स्थिति क्यों पैदा हुई? आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतने कम समय में जो है ये कंक्रीट बेकार हो गया और ये स्ट्रक्चर डैमेज होने की स्थिति में है। कभी-कभी आप देखते होंगे अपने आसपास भी, और अपने आसपास ये आपको नजर आता होगा कि ज़्यादा पुराना बिल्डिंग नहीं है, छः सात सात साल आठ साल दस साल पुरानी बिल्डिंग है, लेकिन उसके सरिये बाहर आ रहे हैं, उसके सरिये टूट के कंक्रीट टूट के गिर रहे हैं। तो उसका सबसे बड़ा कारण है ये water, that is construction water. जो पानी हम कंस्ट्रक्शन के लिए यूज करते हैं और जो पानी हमको कंस्ट्रक्शन में यूज करना चाहिए, कभी-कभी हम क्या करते हैं कि बोरिंग कर दिया और बोरिंग से जो पानी आया उसको यूज कर लिया। तो जो हमारे प्रोफेशनल प्रोजेक्ट्स हैं, जो भी हाई, हाईली रेप्यूटेड प्रोजेक्ट्स हैं, उनमें वाटर टेस्टिंग एक वाटर टेस्टिंग एक रेगुलर फेनोमेना है और हर तीन मंथ में जो है हम उसकी पानी की टेस्टिंग करते हैं और उसकी जो है रिक्वायरमेंट एनालिसिस करते हैं। अच्छा, अब घरों में कभी-कभी हम ऐसा नहीं कर पाते हैं, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए, हमें जो भी हमारे Students हैं या जो भी साइट इंजीनियर्स हैं या जो इंजीनियर्स साइट में काम कर रहे हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि हमारा जो कंस्ट्रक्शन रिक्वायरमेंट क्या है पानी का, पानी का कंस्ट्रक्शन का जो Construction Water है उसके रिक्वायरमेंट्स क्या है। तो उसके रिक्वायरमेंट्स आपको IS 456 में बहुत क्लियरली मिलेंगे, ठीक है ना। IS 456 जो है इसके क्लॉज नंबर 5.4, जब आप इस पे जाएंगे क्लॉज नंबर 5.4 पे, तो आपको पूरा रिक्वायरमेंट मिलेगा कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट। अब मैं आपको एक एक करके बताने का प्रयास करता हूं कि इसके क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और उससे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो जब भी आप Construction Water की बात करेंगे तो पहला आपको ध्यान रखना है उसका पीएच वैल्यू।
ठीक है, ये आप देखिए pH value should not be less than six. अब ये कैसे मेजर होगा पीएच वैल्यू? तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, एक थर्मो थर्मोमीटर जैसा एक इंस्ट्रूमेंट आता है, साढ़े तीन चार सौ रुपये में मिल जाएगा आपको मार्केट में, वो आपको रखनी है। और जो पानी आप यूज कर रहे हैं उसको आप देख लीजिए, थर्मोमीटर की तरफ आप डालिए, उसका पीएच वैल्यू बता देगा। आप देखिए कि पीएच वैल्यू जो है उसका छह से कम नहीं आना चाहिए। जैसे ही पीएच वैल्यू छह से कम आ रहा है आप सावधान हो जाइए और उसको जो है कोशिश कीजिए उसको चेंज करने का। दूसरा है टीडीएस, टोटल डिजॉल्व सॉलिड, ये इसकी वैल्यू आपको जो है 500 से ज्यादा नहीं आनी चाहिए। नॉर्मली 500 से ज्यादा नहीं आता है। ये टीडीएस मीटर भी एक छोटा सा इक्विपमेंट है, उसका भी आप यूज करके और निकाल सकते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है जो आपके स्टील और कंक्रीट को इफेक्ट करता है, हम उसकी बात करेंगे। और वो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है Cloride. ठीक है दोस्तों, Cloride आपके कंक्रीट में कहीं से भी आ सकता है। उसका प्रीडोमिनेंट सोर्स जो है Cloride का वो पानी है या एग्रीगेट है, सैंड भी हो सकता है। लेकिन अगर Cloride Content आपके कंक्रीट में ज्यादा हुआ, पानी से अगर ज्यादा Cloride आया तो क्या होगा, Cloride मेटल के साथ रिएक्शन करके आपके सरिया को rust कर देगा, और जब सरिया rust होगा तो वो फूलना चालू करेगा, और जब वो फूलेगा तो आपके कंक्रीट को ब्रेक कर देगा, कंक्रीट तोड़ के बाहर आ जाएगा, सरिया rust हो जाएगा, आपका स्ट्रेंथ जीरो हो जाएगा स्ट्रक्चर। तो जो Cloride है, Cloride Content जो है पानी में आपका कितना होना चाहिए, तो अगर आप जो है नॉन आरसीसी मटेरियल काम के लिए यूज कर रहे हैं तो ये 2000 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है ना, ये आपका नॉन आरसीसी मतलब पीसीसी हो गया या मशीनरी वर्क हो गया, इसके लिए यूज कर रहे हैं तो दो। अगर आप आरसीसी के लिए यूज कर रहे हैं तो ये 500 मिलीग्राम पर लीटर। आरसीसी का काम हम नॉर्मली आरसीसी का काम ही करते हैं घरों में, तो आरसीसी के केस में 500 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा आपका पानी में Cloride Content नहीं होना चाहिए। ये आप याद कर लिए, आपके जो है ये ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चंस भी आता है, जो हमारे Students हैं उनको ध्यान होना चाहिए। जो नॉन मेटेलिक स्ट्रक्चर्स अगर है तो 2000 और अगर आरसीसी है तो 500, ठीक है। तो ये Cloride जो है एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर हो गया, ठीक है। दूसरा पैरामीटर जो है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो है Sulphate.
ठीक है दोस्तों, sulphate, sulphate in the form of SO3, ठीक है। तो जो भी Sulphate SO3 के फॉर्म में होता है, ये भी क्वेश्चंस आपके ऑब्जेक्टिव्स में आ सकते हैं कहीं भी एग्जाम्स में, तो इसके लिए भी ध्यान रखिएगा कि Sulphate अगर SO3 के फॉर्म में है तो Sulphate क्या करता है, अगर आपके कंक्रीट में या Sulphate ज्यादा हो गया, ठीक है ना, तो वो क्या करेगा, वो Cracks डेवलप करेगा, वो उस वो जो बॉन्ड है वो बॉन्ड हट जाएगा और वो Cracks डेवलप करेगा। तो पानी में, Water में, Water में Sulphate Content कितना होना चाहिए, 2000 mg पर लीटर, ठीक है। ये क्या होना चाहिए, 2000, ये भी आप याद रख लीजिए, Sulphate का कंटेंट 2000। दो इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर हैं, और भी है जैसे ऑर्गेनिक सॉलिड हो गया या इनऑर्गेनिक सॉलिड हो गया या सस्पेंडेड सॉलिड हो गया। तो ऑर्गेनिक सॉलिड के केस में आपका ये है ऑर्गेनिक सॉलिड, इनऑर्गेनिक और सस्पेंडेड, ये तीन तरह, तरह के जो है आपके सॉलिड उसमें रहेंगे। तो इसकी, इसकी आप देख लीजिए, ये 200, ये 300, ठीक है ना, और सस्पेंडेड 2000, ठीक है। ये, ये आपका जो है ये मिलीग्राम पर लीटर में है, सब मिलीग्राम पर लीटर, ये भी मिलीग्राम पर लीटर और ये भी मिलीग्राम पर लीटर। तो इसका जो है ये रिक्वायरमेंट है ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और Sulphate. तो क्या-क्या चीजें हो गई, पहला आपका Cloride, ठीक है ना, पहला हो गया पीएच, फिर हो गया टीडीएस, उसके बाद हो गया Cloride, उसके बाद हो गया Sulphate, फिर हो गया ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और सस्पेंडेड सॉलिड्स। तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये, ये हो गया पानी जो हम कंस्ट्रक्शन में जो हम Water यूज कर रहे हैं उसका रिक्वायरमेंट। अब क्या होगा दोस्तों, ये जो Cloride और Sulphate जो मैंने आपको दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर बताए, इसका सोर्स सिर्फ पानी नहीं है। Cloride और Sulphate आपके एग्रीगेट से भी आ सकता है, सैंड से भी आ सकता है, कभी-कभी सीमेंट से भी आता है। तो अगर सीमेंट में भी Cloride Content ज्यादा है तो वो आपका कंक्रीट को डैमेज कर देगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर एग्रीगेट में अगर ज्यादा है तो वो डैमेज करेगा। अगर आपने, अ, सी सैंड यूज कर दिया तो अगर उस सी सैंड में Cloride ज्यादा है तो वो आपको कंक्रीट को डैमेज कर देगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो उसके लिए अगर आप कंक्रीट में देखना चाहते हैं कि कंक्रीट में क्या होना चाहिए Cloride और Sulphate, तो उसके लिए आप जो है Cloride और Sulphate, ठीक है दोस्तों। तो उसके लिए आप जो है सैंपल को, अगर आप किसी बड़े प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं तो ये आप सलाह दिया जाता है, वहाँ पे क्वालिटी कंट्रोल एनालिसिस जो है कोई क्यू ए क्यू सी के प्रोग्राम में भी होता है कि Cloride और Sulphate का टेस्ट जो है आप लेबोरेटरी में कराइए, ठीक है। लेबोरेटरी में कराइएगा तो आपको आपके जो है ये दोनों आपको मिल जाएंगे। अब देखिए इसका जो है हमारे इस पे सीपीडब्ल्यूडी के भी गाइडलाइंस है और एनबीसीसी का भी टेक्निकल सर्कुलर नंबर नाइन है। तो technical circular number nine TC zero nine ये क्या कहता है कि जो आपका कंक्रीट का जो Cloride Content होना चाहिए, Cloride Content Concrete का आरसीसी के केस में, ठीक है ना, इसकी लिमिटिंग वैल्यू है point zero point six K G per metre cube, मतलब इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए, इससे ज्यादा ये इसकी लिमिटिंग वैल्यू है, should be less than this value, should be less than this value, ये आरसीसी के केस में, ये आप याद रख लीजिए, ठीक है। और Sulphate के केस में ये होता है should not be greater than, should not be greater than four percent by mass of cement, मतलब जितना हमने सीमेंट डाला है कंक्रीट में उसका चार परसेंट से ज्यादा Sulphate Content नहीं होना चाहिए। अगर Sulphate Content उससे ज्यादा हो गया तो ये मान के चलिए कि आपका कंक्रीट अगले चार पांच छह या अधिक से अधिक दस साल के अंदर वो टूट टूट कर crack करेगा, उसके बॉन्ड्स बिखर जाएंगे और वो गिर जाएगा। अगर Cloride Content ज्यादा हो गया पॉइंट सिक्स के जी से, तो आपका सरिया ये निश्चित है कि आठ से दस साल के अंदर जो है वो rust लग जाएगा और उसकी कंक्रीट भी जाएगी और सरिया भी खत्म हो जाएगा। तो इसीलिए आप इन बातों का ध्यान रखें। अगर आप साइट इंजीनियर हैं, साइट इंचार्ज हैं, किसी बड़े प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप जो है क्वालिटी कंट्रोल अपना जो क्यूए क्यूसी रजिस्टर है उसमें Cloride और Sulphate का जो है वो मेंटेन करें, इसकी फ्रिक्वेंटली चेकिंग करें। Water टेस्टिंग का जो है फ्रीक्वेंसी है वो three months as per CPWD guidelines, ठीक है ना, थ्री मंथ्स। और एज पर एनबीसीसी गाइडलाइंस भी जो है टेक्निकल सर्कुलर नंबर नाइन में, टेक्निकल सर्कुलर नंबर जीरो नाइन में थ्री मंथ्स है। मतलब आपको जो है पहले पहले जब इसकी मिक्स डिजाइन होती है उस समय एक बार टेस्ट कराना है, उसके बाद in the frequency of three months आपको Water की टेस्टिंग करनी है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया। इसी तरह की वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।